So Hello Everyone, कैसे आप लोग, उमीद करता हूँ कि आप सभी लोग ठीक होंगे तो दोस्तो आज हम लोग करने वाले हैं निर्ते से संबंदित महत्तपुन्य सवाल और ये सवाल आपके एक्जाम्स के लिए बहुती जादा इंपोर्टेंट है तो जितने भी सवाल है आपको अच्छे से करना होगा क्योंकि यहां से एक नमबर का सवाल आपके एक्जाम में आता है ठीक है एमर का एक्जाम हो या फिर एससाल का एक्जाम हो या फिर डवल एक्जाम हो ठीक है मतलब कि तीनों के एकजाम में एक अक नमबर का सवाल पूछा जाता है तो आप लोग समझ सकते हैं कि ये सवाल आपके लिए कितना महत्तपूर्ण ने ठीक है तो चले शुरू करते हैं लिए शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूंगा कि अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राब करके बेल आइकन को प्रिस कर देना है और जैसे कि इंस्टाग्राम पे एक छोटा सा पीडिया जा रहा है तो उसे भी जाके ले लिजए क्योंकि वहाँ से भी 7-8 नमबर आपके एक्जाम्स के लिए फिनिस हो जाएंगा ठीक है तो चले शुरू करते हैं आपके अपना टॉपिक को तो देखिए आपके स्क्रेन पे पहला सवाल है सितारा देवी का संबंध है आपके सामने चार ओप्सन है मड़ी पूरी निर्ति से B में कतक निर्ति से C में गर्वा निर्ति से और D में हिंदुस्तानी गैन से तो करेक्ट उनसर हो जाएगा ओप्सन नमबर B यानि कि हो जाएगा कतक निर्ति से संबंध है सितारा देवी ठीक है देखिए यहां से तो fix रहता है और हमने आपको playlist में बहुत सारा वीडियो करवा चुके हैं इसके उपर मतलब इसके उपर नहीं यही सवाल नहीं मतलब अलग अलग तो वहां पे भी आप लोग जाके जुरूर देखना ठीक है चलिए देखते हैं सेकंड नमर सवाल में यामिनी कृष्ण मूर्ती का संबंद किस सास्त्री निर्ति से है आपके सामने चार ओप्सन हैं भरत नाटियम कथकली उडिसी कथक कॉरेक्टेंस रो जायेगा ओप्सन नमर ए यानि क्यों हो जायेगा भरत नाटियम ठीक है भरत नाटियम से संबंदी थे यामनी कृष्ण मूर्ती याद रखिएगा ठीक है उसके बाद देखिए थर्ड नमर सवाल में लीला सेमसन का संबंद किस सास्त्री निर्थ सैली से है आपके सामने चार ओप्सन है भरत नाट्यम कथकली कुचीपुडी उडिसी कॉरेक्टेंस रो जाएगा थर् भरत नाट्यम से संबंदी थे याद रखिएगा चलिए उसके बाद देखिए फोर नमर सवाल में प्रिंड वदा मुहंती का संबंद किस सास्त्री निर्थ कला सैली से है आपके सामने चार ओप्सन है कथकली भरत नाट्यम उडिसी कुचीपुडी कॉरेक्टेंसर हो कुचीपुडी से संबंदी थे प्रिंड वदा मुहंती ठीक है याद रखिएगा चलिए अगला प्रिस्नमलों का 5 में मिर्णा लिनी सारा भाई का संबंद किस सास्त्री निर्थ कला सैली से है आपके सामने चार ओप्सन है कथकली भरत नाट्यम उडिसी कुचीपुडी कॉ उसके बाद देखिए 6 नंबर सवाल में इंद्राणी रहमान का संबंद किस सास्त्री निर्थ कला सैली से है आपके सामने चार ओप्सन है कथक ओडिसी भरत नाट्यम कुचीपुडी कॉरेक्ट अंसर हो जाएगा 6 का ओप्सन B यानि को हो जाएगा ओडिसी ठीक है इंद्रा आपके सामने चार ओप्सन है कथक निर्थे के, मधिपूरी निर्थे के मोहीनी अट्वने निर्थे के, और यानि हो जाएगा कथक निर्थे से सम्बंदित है कौन बिर्जु महराज जो की यह सुख विख्ष्यात का लाकार है याद रखिएगा 7 का option number क्या हो जाएगा option number A हो जाएगा कथक निर्ति से हमने साथ भी बताया ना गलत भी नहीं होगा option A होगा 7 का option A हो जाएगा कथक निर्ति से चलिए देखते हैं अगला सवाल 8 में सोभना नरायन की सास्त्री निर्तिक सहली से संबंदी थे कथकली भरतनाटियम मड़ी पूरी कथक 8 का हो जाएगा option D यानि क्यों हो जाएगा कथक ठीक है option D हो जाएगा सोभ सोभना नरायन की सास्त्री निर्तिक सहली से संबंदी थे तो कथक से याद रखिएगा जितने भी सवाल है सारा का सारा important है इसमें कोई एक भी सवाल मतलब हटाने वाला नहीं है इसमें की लगबग लगबग जितने भी सवाल है सारा का सारा important है आपके exams के लिए चलिए 8 का option D हो जाएगा अगला प्रसने 9 में रागनी देवी की सास्त्री निर्तिसैली से संबंदी थे भरत नाटियम कुची पोड़ी मोहिनी अटम कतकली correct answer हो जाएगा 9 का option C यान क्यों हो जाएगा मोहिनी अटम ठीक है याद रखिएगा important सवाल है अगला प्रसने मलों का 10 में पदमा सुब्रहा मड़यम कि सास्त्री निर्तिसैली से संबंदी थे किस सास्त्री निर्तिसैली से संबंदी थे भरत नाटियम कुची पोड़ी कतक ओड़ी सी 10 का हो जाएगा option A यानिक हो जाएगा भरत नाटियम से संबंदीत है चलिए अगला प्रेशन है 11 में यामिनिक क्रिश्ण मुर्ति कि सास्तिरी निर्थ की ख्याती प्राप निर्थ्यंगना है यह भी इंप्रोडन सवाल है क्योंकि यह सवाल एमर के एक्जाम में पिछली बार पूचा गया था भरत नाटियम कुची पोड़ी उप्रियोक्त दोनों इन में से कोई नहीं सही उतर हो जाएगा 11 का ओप्शन C यानि की हो जाएगा उप्रियोक्त दोनों भरत नाटियम कुची पोड़ी याद रखेगा चलिए अगला प्रिसने 12 में दम यंती जोसी किस सास्त्री निर्थ से संबंदित है कथक कथकली ओडिसी भरत नाटियम कॉरेक्ट एंसर हो जाएगा 12 का ओप्शन A यानि कोई जाएगा कथक याद रखेगा इंपोर्टेंट सवाल है 12 का ओप्शन A हो जाएगा कथक अगला प्रिसने 13 में जावेरी बहनों ठीक है याद रखेगा जावेरी बहनों दर्शना नयना रंजना यमसुर्णा का संबंद सास्त्री निर्थ की किस विद्या से है तो यह देखे यह सवाल थोड़ा सा लग रह नहीं का लेकिन इसे हम आपको बता देते हैं कि क्या हो जाएगा 13 का हो जाएगा option B यानि को जाएगा मड़ी पूरी ठीक है चलिए अगला प्रिसने 14 में रुकमडी देवी रुंडेल कलाक की किस विद्या से संबंदी थे तो आपके सामने 4 option है सास्त्री गायन से सास्त्री निर्त्य से लोक गीतायन से इन में से कोई नहीं 14 का हो जाएगा option B यानि क्यों हो जाएगा क्या सास्त्री निर्त्य से संबंदी थे याद रखिएगा चलिए अगला प्रिसने 15 में भारती सिवाजी किस सैली से निर्त्य के लिए परसिद्ध है ये भी important सवाल है कतकली भरतन अगला प्रिसने हम लोका 16 है निमने लिकित में कौन कथक निर्त्य का उत्क्रिस्ट नर्त्यक है अल्लाक रखा राजा रेड़ी गुदई महराज नाम भी गजब गजब का है पहले था गुदई महराज बिर्जु महराज correct answer हो जाएगा 16 का option D यानि की हो जाएगा बिर्जु महराज ठीक है कौन कथक निर्त्यक उत्क्रिस्ट नर्त्यक है तो बिर्जु महराज है ठीक है option D पर ठीक कर दिजएगा एक्जाम में चलिए नहीं एक्जाम में ऐसा नहीं होगा ना डी मतलग कि कहीं एक पर होगा तो फिर डी नहीं करेंगा ना तो बिर्जु महराज हो जाएगा correct answer अगला प्रिशने 17 में 17 क्या है निमने लेखित में कौन ओड़ी सी निर्त्यसेली की निर्त्यंगना नहीं है तो आपके सामने चार option 17 का हो जाएगा option D option हो जाएगा यामिनी क्रिश्न मूर्ती चलिए अगला प्रिशन 18 में निमने लेखित में कौन कथक निर्त्यसेली से संबंदित है गोपी क्रिश्न अनन्द सिव रामन सोनल मान सिंग और D में भारती सिवा जी correct answer हो जाएगा 18 का option A यानी की हो जाएगा क्य गोपी क्रिश्न है याद रखिएगा चलिए अगला प्रिश्न 19 में कथकली के मुख्ये प्रिणा किंद्र है तो correct answer हो जाएगा 19 का option C यानी की हो जाएगा महा कभी वल तोल ठीक है वल तोल याद रखिएगा अगला प्रिश्न 20 में निम्न लेकित में कौन भारत नाटेम की बिख्यात निर्त यंगना नहीं है तो देखे ये भी सवाली important है correct answer हो जाएगा 12 का option D यानी की हो जाएगा जावेरी बहने याद रखिएगा चलिए अगला प्रिश्न 21 में मात्र 16 वर्ष की आयू में किस निर निर्त यंगना को गुरुदेव रविंद्रनाथ ठाकुर ने कथक समागरी कहकर गौरवान्तिवत्वे किया था ते भी important सवाल है देखे ऐसे सवाल है ना थोड़ा सा ध्यान से करना होगा तो correct answer हो जाएगा 21 का option A सितारा देवे ठीक है तो फिर से पढ़ते हैं सवाल को मात्र 16 वर्ष की आयू में किस निर्त यंगना को गुरुदेव रविंद्रनाथ ठाकुर ने कथक समागरी कहकर गौरवान्तित किया था correct answer हो जाएगा क्या सितारा देवी चले 21 का हो जाएगा उसके वाद है कि यहाँ पे आपका है टेस्ट इस टेस्ट को जरूर देना सुमेलित की जिए भरत नाट्यम यहाँ पे सास्त्री निर्त है और यहाँ पे नर्तक नर्तकी दिया गया है तो मिलान कर लिजेगा आपको मैंने तो उपर सारा चीज करवा दिया कि आमनी कुर्स मूर्ती जो यह कहां संबंदित किस संबंदित है भरत नाट्यम कैसे होगा जो भी होगा आप मिलान करके आप बताएंगे लेकिन इसका मैं आप इसका स्क्रीन सोट ले लो फटा फट जली से ले लो 22 ले लो इसका मैं कॉरेक्ट इंसर बता देता हूँ कुछ सेकंड बात लेकिन खुझ से प्रयास करना एक बार पहले क्या कर स्क्रीन सोट लेके फिर मिलांग कर लेना उसके बाद यहां पर हमें अप्शन बता देते हूँ आपको कौन सा होगा 22 याद रखिएगा उप्शन ए हो जाएगा चलिए उसके बाद 23 में इसको भी सुमेलिद करना है इसको भी सुमिलिद कर लीजिएगा इस वो फट फट ले जो हमने पढ़ाया वह है चुछ यहां पर आपको मिलान करना है बस और कुछ नहीं तो 24 का हो जाएगा option A यानि क्यों हो जाएगा यह ठीक है चले बस last यह 25 25 का हो जाएगा option B यानि क्यों हो जाएगा ठीक है इस पर मिलान कर लेना है कि B जो है इसका correct answer क्या होगा आप इस टाइप से मिलान कर लेज़ेगा ठीक है उसके बाद देखे 26 में अच्छन महराज का छेत्रे वाद संगीत निर्त पेंटिंग लेकन correct answer हो जाएगा 26 का option number B यानि क्यों हो जाएगा निर्त है ठीक है 26 का हो जाएगा option B निर्त है अगला प्रेशन है 27 में बिम्बावती देवी किस परकार की निर्त के लिए सुविख्यात है अगर आपको किसी भी सवाल में डाउट जैसा लगा होगा तो कमेंट सेक्षन में पूछ लेना होगा मैं नेक्स्ट पार्ट में जरूर बता दूँगा आपको कि भाई मैंने आपके गलती किया था और सायद गलती हो गया होगा लेकिन मेरे तरब से तो मैंने तो आपको सारा चीज सही बदा है क्योंकि भाई गलती पढ़ाने से तो कुछ फायदा है नहीं यह सबसे पहले आप दिमाग निकाल लेज़ेगा कि आप लोग सोचे होगे कि सर गलती अरे भाई गलती इतनी बड़ी ओडियंस मुझे लेकर च चल लगेगा ठीक है तो जाके अपना सर्च करके सवाल को डेली देखना है पढ़ना है मन से करना है बस मिलते हैं एक और वीडियो में तब तक लिए अपना ख्याल रखेगा थैंक्यू सो मच बाबाए टेक किरो लिवेस्ट